Hello, great morning to all my dear students. I am Deepanshu Verma. I welcome to all in this English speaking journey. और आज मैं आपको reading for beginners की क्लास पाँच आपको पढ़ाने वाला हूँ। इससे पहले मैं आपको चार क्लासेस की पढ़ा चुका हूँ, आई मीन चार स्टोरी मैं आपको पढ़ा चुका हूँ। इस सीरीज के दौरान हम हर उस बच्चे को जिसे भी अंग्रेजी पढ़ने में दिक्कत होती है या फिर English से हिंदी ट्रांसलेट करने में उसे दिक्कत होती है, तो एक ये हमारी reading for beginners series जो है उसे बहुत ज़्यादा हेल्प करेगी, क्योंकि शुरुआत से हमें English ko kaise padhna है हम इसमें हर वो चीज़ आपको बताएंगे। और अगर आपने Foundation batch ज्वाइन किया था पूरा और उसकी आपने क्लासेस ली हुई हैं, तो मैं बिल्कुल दावे के साथ कह सकता हूँ कि एक भी लाइन, एक भी शब्द, एक भी वाक्य ऐसा नहीं होगा जिससे आप इसमें ना समझ पाओ। तो बहुत ही ध्यान से इसे पढ़िएगा और एक बहुत अच्छी कहानी मैं आज आपको पढ़ाने वाला हूँ। इसके माध्यम से आप बहुत कुछ सीखोगे और जिन्होंने Foundation batch किया हुआ है बहुत सारे रूल आपके रिवाइज होंगे। तो बहुत ही ध्यान से कहानी को देखिए, बहुत ही इंटरेस्टिंग कहानी है। और ये कहानी का नाम है the jungle, jungle fire. Jungle fire का मतलब है, अ, कुछ पशु पक्षी होते हैं, कुछ जानवर होते हैं जो एक जंगल में रहते हैं और उसमें एक भीषण आग लग जाती है। तो दे-, आप देखोगे इस स्टोरी के दौरान कि कितनी मेहनत, लगन और एकजुट होकर वो संघर्ष करते हैं और उस आग से को बुझा देते हैं और अपना आप को उस परेशानी से निकाल लेते हैं। और साथ ही साथ इसमें आप ये भी देखोगे कि किस तरह से संकट आने पर कुछ दोस्त भाग जाते हैं और कुछ दोस्त साथ देते हैं, यानी कि बहुत एक अच्छी सीख भी इस कहानी से आपको मिलेगी। तो आइए शुरू करते हैं। सबसे पहले कहानी का नाम जान लेते हैं। कहानी का नाम है, अ, the jungle fire. कहानी का नाम है the jungle fire. फ्ली, भाग जाना और फिक्स द प्रॉब्लम। फिक्स का मतलब होता है परेशानी को ठीक करना, है ना। अब देखिए, इन ए क्राइसिस, क्राइसिस का मतलब होता है बच्चों संकट। इन ए क्राइसिस, क्राइसिस का मतलब होता है संकट। जैसे कि मैं आपसे कहूँ in a crisis of quarantine, sorry, in a crisis of corona, corona के संकट में, है ना। क्राइसिस का मतलब होता है संकट, या फिर एक तरह से कह सकते हैं बहुत बुरी स्थिति, संकट। इन ए क्राइसिस, संकट में, देयर आर दोज, कुछ हैं, देयर आर दोज, वे हैं जो, हु, हु, हु का मतलब है फ्ली, हु का मतलब है जो, फ्ली का मतलब भाग जाते हैं, एंड दोज और वे, हु जो, स्टैंड खड़े रहते हैं, टुगेदर एक साथ, टू के लिए, फिक्स द प्रॉब्लम परेशानी को ठीक करने के लिए। पढ़ाने से पहले मैं आपसे एक चीज़ बताना चाहूँगा कि मैं बहुत बार बोलता हूँ और आज फिर बोलता हूँ और आगे भी बोलता रहूँगा कि सेंस बहुत ज़्यादा डिपेंड करती है English स्पोकन में और English के लिए। सेंस के बगैर आप English ना पढ़ पाओगे, ना बोल पाओगे, ना ही सीख सकते हो, क्योंकि इसमें बहुत ज़्यादा हमें सेंस का प्रयोग करना ही पड़ता है। अब देखिए, आप ध्यान से देखिएगा, देयर आर दोज, वो है, हु जो, हु का मतलब होता है कौन, लेकिन जब हु आता है यहाँ पे तो इसका मतलब होता है कौन। लेकिन कभी-कभी जब ये connector as a connector use होता है और आता है बीच में, एक सेंटेंस मैंने यहाँ लिखा, हु यहाँ पे लिखा और एक सेंटेंस के बाद में लिखा, तो यहाँ पे यह कनेक्टर की तरह यूज़ होगा। तो वहाँ पे इसके भिन्न भिन्न प्रकार के अर्थ इसके बदल जाते हैं। कभी कभी इसका मतलब जो भी होता है, कभी कभी इसका मतलब कौन होता है, कभी कभी इसका मतलब किसे भी होता है। तो इसके अलग अलग मतलब हैं, वो मैं आपको एडवांस बैच के दौरान बताऊंगा। लेकिन आप एक चीज़ ध्यान रखना, अगर ये बीच में आता है तो इसका मतलब भी होता है जो, यानी कि ये डेफिनेट करता है उस चीज़ को। देयर आर दोज, दोज का मतलब देखिए मैंने आपसे बताया था दीज वर द डेज, ये भी क्या दिन है, दोज वर द डेज, वो भी क्या दिन थे। दोज का मतलब है वो, दोज का मतलब है वो, और दीज का मतलब क्या है ये। दोज होता है प्लूरल के लिए यूज। मैं आपसे कहूँ वह क्या दिन था, मैं कहूँ वो भी क्या दिन थे, दोज वर द डेज, ठीक है ना। दोज का मतलब है वो और दोज का मतलब है वो। अब देखिए आप, इन ए क्राइसिस, संकट में, देयर आर दोज वो हैं, हु फ्ली जो भाग जाते हैं, एंड दोज और वो हैं, हु स्टैंड टुगेदर, टुगेदर का मतलब है साथ साथ, जो साथ साथ खड़े रहते हैं, टू के लिए, फिक्स द प्रॉब्लम, परेशानी को ठीक करने के लिए। फिक्स का मतलब होता है ठीक करना। आई विल फिक्स यू, मैं तुम्हें ठीक कर दूंगा, ये एक धमकी है। आई विल फिक्स यू, मैं तुम्हें ठीक कर दूंगा। तो इनका कहने का मतलब है इन ए क्राइसिस, एक संकट में, देयर आर दोज वो हैं, हु फ्ली जो भाग जाते हैं, एंड दोज और वो हैं जो who stand together to fix the problem, जो परेशानी को ठीक करने के लिए साथ साथ खड़े होते हैं। आप देखिए कहानी बहुत ही अच्छी है, बहुत इंस्पायरिंग है और बहुत कुछ आपको सिखा देगी। ये एक जंगल है और सभी जानवर इसमें बहुत अच्छे से रहते हैं। कुछ पशु हैं, कुछ पक्षी हैं और हर तरह के जानवर इस जंगल में हैं। बहुत ही हरा भरा ये जंगल है और the sunny green jungle is full of life. Sunny का मतलब है धूप वूप अच्छे से आती है और पूरी तरह से हरा भरा हुआ है। इज़ फुल ऑफ लाइफ, ज़िंदगी से भरा हुआ है। ज़िंदगी से भरा हुआ का मतलब है, आप समझ सकते हो ज़िंदगी से भरी हुई चीज़ का मतलब क्या है, वहाँ पर बहुत सारे व्यक्ति रहते हैं। ये सेंस आपको काम देगी। The sunny green jungle is full of life, धूपदार हरा जंगल जिंदगियों से भरा हुआ है, यानी कि कहने का मतलब उसमें बहुत सारे जानवर रहते हैं। सडनली अचानक, सडनली अचानक, अचानक, लाइटिंग फ्लैशेस, देखिए लाइटिंग फ्लैशेस, फ्लैशेस का मतलब आग भी होता है, चमक भी होता है, धड़क भी होता है। लाइटिंग जलती है, जो बिजली होती है, जो बिजली होती है, देखिए ये भी शायद आकाश से आपको आप देख पा रहे होंगे, हालांकि कलर इसका कुछ और होता है। बिजली धड़कती है। एक ट्री क्रैशेस, एक पेड़ चकनाचूर हो जाता है। क्रैश माने चकनाचूर हो जाना, क्रैश या फिर टूटता आप इसे समझ सकते हैं अपनी सेंस के हिसाब से। सडनली अचानक, लाइटिंग फ्लैशेस जो है बिजली चमकती है। एक ट्री क्रैशेस, एक पेड़ गिरता है। एंड फायर स्टार्ट्स, और आग जो है वो शुरू हो जाती है, आग शुरू हो जाती है। द फायर क्विकली, तेजी से, ग्रोज बढ़, ग्रो का माने बढ़ना, उगना। द फायर क्विकली ग्रोज, और जो आग है वो तेज़ी से क्या है, बढ़ जाती है, आग तेज़ी से बढ़ जाती है। A parrot sees the fire, देखिए प्रेजेंट इंडेफिनिट है ये। ए पैरट, जब थर्ड पर्सन की बात करेंगे तो एस, वर्ब में एस ई एस लगेगी। A parrot sees the fire and yells, एक तोता आग को देखता है, एंड येल्स चिल्लाता है, फायर फायर। एक तोता आग को देखता है बेचारा और बोलता है फायर फायर, आग। ए ए स्केर्ड बनी येल्स, एक डरा हुआ, स्केर्ड का मतलब होता है डरा हुआ, भयभीत, है ना। स्केर्ड, स्केर्ड गेम्स एक मूवीज भी है, है ना। स्केर्ड का मतलब होता है डरा हुआ। ए स्केर्ड बनी येल्स, एक डरा हुआ खरगोश, बनी का मतलब होता है खरगोश, चिल्लाता है। एक गेम आपने खेला होगा टिनी टून, उसमें खरगोश होता है और उसका नाम बनी होता है। ए स्केर्ड बनी येल्स, एक डरा हुआ खरगोश चिल्लाता है। What should we do, what should you should do, तुम्हें करना चाहिए। यू शुड गो, तुम्हें जाना चाहिए। व्हाट शुड वी डू, हमें क्या करना चाहिए। ए स्केर्ड बनी येल्स, एक डरा भयभीत खरगोश चिल्लाता है कि हमें क्या करना चाहिए। वी शुड फ्ली, हमें भाग जाना चाहिए। वी शुड फ्ली, हमें भाग, भाग जाना चाहिए। Said the vulture as it flies away, और एक जो ये गिद्ध है क्या है, आ, और एक वी शुड फ्ली, हमें भाग जाना चाहिए। सेड द वल्चर, और वल्चर बोलता है कि हमें भाग जाना चाहिए। एज और इट फ्लाइज अवे, और यह दूर उड़ जाता है। ये तो इस परेशानी को देखते ही साथ क्या है, ये तो उस जंगल से दूर भाग जाता है और दूसरों को भी सलाह देता है कि हमें भाग जाना चाहिए। लेकिन आ, ये जो स्नेक है और ये जो मोमा बर्ड है, ये देखिए क्या बोलती है, some of us can not run away from the fire. और स्नेक बोलता है, सांप बोलता है कि हम में से कुछ ऐसे हैं जो दूर नहीं भाग सकते। सम ऑफ अस, हम में से कुछ, none of us, none of us हम में से कोई नहीं। देखिए वन ऑफ दैम, उनमें से एक, सम ऑफ अस हम में से कुछ, कैन नॉट, कैन नॉट मैंने आपसे बताया था, आई कैन डू मैं कर सकता हूँ, आई कैन नॉट डू मैं नहीं कर सकता हूँ। सम ऑफ अस हम में से कुछ, आप इस चीज़ का ध्यान रखिएगा, ये बार बार आपको देखने के लिए मिलेगा। सम ऑफ अस हम में से कुछ, सम ऑफ वन वो, वन ऑफ अस हम में से एक, सम ऑफ अस हम में से कुछ, और टू ऑफ अस हम में से दो। तो इस तरीके का आप ध्यान रखिए, some of us can not run away from the fire. और सांप बोलता है कि हम में से कुछ ज़्यादा आग से ज़्यादा दूर नहीं भाग सकते। सेड द स्नेक, सांप कहता है कि हम में से कुछ ज़्यादा दूर नहीं भाग सकते। और I agree said mama bird on her nest. और जो ये चिड़िया हैं मोमा, मोमा का मतलब है उनकी माता, और जो चिड़ियों की माता है वो कहती है कि मैं तुम्हारी बात से सहमत हूँ। यानी कि सांप कहता है कि हम में से कुछ ज़्यादा दूर नहीं भाग सकते, और जो चिड़ियों की मम्मी है वो बोलती है हाँ आप बिल्कुल सही कह रहे हो।
अपने घोंसले में से इन दो बच्चों के साथ ये बोलती है कि वाकई में आप सही कह रहे हैं। अब देखिए जो भाग सकता है वो तो भाग जाएगा, जैसे गिद्ध उड़ के भाग गया है ना, कोई कोई व्यक्ति तो भाग सकता है, लेकिन सब तो नहीं भाग सकते ना, क्योंकि अब देखिए सांप रेंगते हैं, सांप एकदम से जंगल से बाहर कैसे भागेंगे, और वो तो आग का सामना उन्हें करना पड़ेगा। ये छोटे छोटे बच्चे हैं अभी उड़ नहीं सकते, तो ये कैसे भाग सकते हैं। तो ये डिसीजन लेते हैं कि हम सब तो नहीं भाग सकते। टुगेदर वी शुड वर्क, देखिए वी शुड वर्क, हमें काम करना चाहिए, टुगेदर एक साथ, to put out the fire said the wise tiger. Wise बुद्धिमान, टाइगर बाघ, जो बाघ है ये बहुत बुद्धिमान है और ये कहता है we should work together to put out the fire. और ये जो बुद्धिमान बाघ है ये कहता है कि हमें सभी को आग बुझाने के लिए एक साथ काम करना चाहिए। The jungle animals thinks of a plan, और जंगल के सभी पशु एक योजना सोचते हैं। द मंकी मेक्स बास्केट, जो बंदर है वो टोकरियाँ बनाता है। बास्केट का मतलब होता है टोकरियाँ। द मंकीज मेक, अब आप कहोगे कि थर्ड पर्सन है और मेक में एस क्यों नहीं आया, क्योंकि मंकीज है यहाँ, यहाँ पर बहुवचन है, बहुवचन के साथ वर्ब की फर्स्ट फॉर्म में एस या एस नहीं आता। द मंकीज बास मेक बास्केट, और जो बंदर हैं वो टोकरियाँ बनाते हैं। Hippos fill the basket with water, और जो हिप्पोस होते हैं इन्हें दरियाई घोड़ा बोलते हैं, और जो दरियाई घोड़ा होते हैं वो क्या करते हैं, टोकरियों को पानी से भरते हैं। जो दरियाई घोड़े होते हैं वो क्या करते हैं, टोकरियों को पानी से भरते हैं। और water buffaloes pull the basket closer to fire, और जो भैंस होती हैं, और जो भैंसें होते हैं, भैंस होती हैं, वो क्या करते हैं, वो उस पानी से भरी टोकरियों को आग के निकट खींचते हैं, आग के पास ले आते हैं, है ना। क्लोजर का मतलब होता है पास, फायर आग, बास्केट टोकरी, पुल खींचते हैं, बफेलोज भैंसे या भैंस, और वाटर पानी। और जो भैंस होती हैं वो क्या करती हैं, पानी को आग के निकट खींचते हैं। और जो हाथी होता है, the elephant use their nose as hoses. Hose का मतलब होता है बच्चों, हॉजेस का मतलब होता है होज, होज एक पाइप मान सकते हो आप इसे। Elephant use their noses as hose, और जो हाथी होते हैं वह अपनी नाक को एक होज की तरह इस्तेमाल करता है, to put out the fire, आग को बुझाने के लिए एक होज की तरह इस्तेमाल करता है। देखिए जैसे होज एक पानी का पाइप बहुत तगड़ी पानी फेंकता रहता है, इसी तरह से हाथी जो है अपनी सूंड में पानी भरता है और उस अपनी सूंड को एक होज की तरह इस्तेमाल करता है। ऑप्स, ऑप्स का जो जब भी ऑप्स आए तो आप समझ जाना जैसा कुछ गलत हो गया हो, है ना। ऑप्स, ऑप्स का मतलब भाई यार कुछ गलत हो गया है, अंग्रेजी में ऑप्स का मतलब होता है कुछ गलत हो जाना, ठीक है ना, something wrong. An elephant, an elephant, an elephant farts, the winds blows too, the fire gets bigger. और जो एक हाथी होता है वो फार्ट करता है। फार्ट आप समझ सकते हो एक तरह से एयर रिड्यूस करना, अपनी बॉडी में से एयर रिड्यूस करना, by the back side. और जो ये हाथी होता है ये एक तरह से अपनी बॉडी से कुछ एयर निकालता है और फार्ट कर देता है, जिसके कारण क्या होता है, द वाइंड्स ब्लो टू, और जो है आग धड़क हवा चलती है, the get fire gets bigger, और जो आग है वो और बड़ी हो जाती है, या फिर सेंस के अकॉर्डिंग कह सकते हैं और ज़्यादा भड़क जाती है। एक जो ये हाथी है ये फार्ट करता है और इससे क्या है, तेज हवा चलती है और आग जो है और भड़क जाती है। We need more water said the clever tiger. और जो टाइगर होता है, टाइगर जो होता है चतुर बाघ कहता है कि हमें और पानी की आवश्यकता है। टुगेदर, एक साथ, they discuss a new plan, वे एक साथ एक नया प्लान बनाते हैं। विस्पर, विस्पर माने होता है बच्चों फुसफुसाना, बुदबुदाना, कानों कानों में बात करना, कहीं किसी को पता ना चल जाए, इस तरह से धीमे धीमे से कानों के अंदर अंदर बात करना, उसे बोलते हैं विस्पर। तो वे सब क्या बोलते हैं, और क्लेवर टाइगर जो चतुर बाघ होता है वो उनसे कहता है कि हमें और पानी की आवश्यकता है। टुगेदर, एक साथ, they discuss a new plan, एक साथ में नया प्लान बनाते हैं। बीवर्स चॉप डाउन बैम्बू, जो ऊद बिलाव होते हैं, इन्हें देखिए ऊद बिलाव कहते हैं, ये मैंने तो देखे नहीं अपनी लाइफ में, लेकिन ऊद बिलाव इन्हें बोलते हैं। बीवर्स का मतलब होता है ऊद बिलाव। ऊद बिलाव चॉप डाउन बैम्बू, और ये बांसों को क्या है काट कर नीचे गिराते हैं। जो ऊद बिलाव होते हैं वो क्या करते हैं, बांसों को काट कर नीचे गिराते हैं। They poke holes in their centre, और बांस की बीचों बीच वो क्या है छेद कर देते हैं, यानी कि पूरे बांस में से बीच में से वो उसे छेद करते करते बांस के दूसरी तरफ से निकाल देते हैं। आप देखोगे यानी कि खोखला उसे कर देते हैं। They fo they poke holes in their centre, in the centre, और वे जो है उसके होल्स बीच में मध्य में छेद कर देते हैं। The animals work as a team, जो पशु होते हैं वे एक टीम की तरह काम करते हैं। They join the pipe together, और वे जो बांस होते हैं उन्हें एक साथ जोड़ देते हैं और एक लंबा पाइप जैसा कुछ बना लेते हैं, है ना। देखिए कितना ही बुद्धि जानवर लगाते हैं। एक इंसान ही है जो सोचना बंद कर दिया है इंसान ने आजकल, कि इंसान पता नहीं क्यों इतना मतलब बिल्कुल भी सोचता नहीं है किसी भी काम के लिए, बहुत ज़्यादा आलसी हो गया है सोचने के तरीके से, क्योंकि सोचता नहीं है तो इसीलिए क्रिएटिविटी बहुत कम हो गई है इंडिया में से। देखिए वो क्या करते हैं, इस तरह से पाइप को जोड़ते जोड़ते सीधा वाटरफॉल्स में से आग पे जो है पाइप लगा देते हैं। सून जल्दी, water flows from the waterfall through the bamboo to the fire. जल्दी वाटर फ्लोज, पानी बहता है, from the water from waterfall, झरने से जल्दी पानी जो है वो झरने से बहता है, थ्रू द बैम्बू, बांसों के द्वारा आग पर। जल्दी ही जब वो अपनी युक्ति बनाते हैं, इन बांस के द्वारा, इन बांस के द्वारा पानी जो है झरने से सीधा आग पर डलता है।
Monkeys on elephants aim the bamboo hoses at the fire. जो बंदर होते हैं, बंदर, वे हाथी की पीठ पर बैठकर जो बैम्बू होता है उसका मुंह बिल्कुल आग की तरफ सीधा कर लेते हैं ताकि बिल्कुल सही जगह पर पानी डले। देखिए मंकीज ऑन एलिफेंट यानी कि हाथियों पर बंदर, हाथियों पर बंदर, एम द बैम्बू निशाना साधते हैं, हॉजेस होज का, एट द फायर आग पर। वो जो है बंदर जो होते हैं हाथियों की पीठ पर बैठकर सीधे बांस के होज का जो है मुंह एकदम आग की तरफ करे हुए होते हैं। It takes a long time, एक लंबा समय लगता है, टू फाइट द फायर, आग से लड़ने में, या फिर अब देखिए सेंस से आप इसे बोल सकते हैं आग को बुझाने में, आग को बुझाने में एक लंबा समय लगता है। It takes a long time, यह एक लंबा समय लेता है, टू फाइट द फायर, आग से लड़ने में यह एक लंबा समय लेते हैं। Birds bring water to the thirsty fire fighters, जो चिड़िया होती हैं, जो पक्षी होते हैं, वो पानी लाती हैं जो फायर फाइटर जो आग से लड़ रहे हैं उनके साथी, उनके प्यास को बुझाने के लिए जो चिड़िया होती है वो पानी लाती है। अब देखिए बेचारा हाथी आग बुझा रहा है, बंदर उसकी मदद कर रहा है, तो चिड़िया क्या करती है, चिड़िया इन दोनों फायर फाइटर्स को पानी पिलाती है अपनी तरफ से। और फाइनली अंत में द फायर इज आउट, आग बुझ जाती है। देखिए फायर इज आउट का मतलब है आग बाहर जाती है, भैया सेंस के हिसाब से आप कह सकते हो आग बुझ जाती है। हुर्रे, हुर्रे ये एक खुशी का सेंस, ये एक खुशी का वर्ड है इंग्लिश में, आप इसमें ध्यान रखिए कि हुर्रे का वर्ड जहाँ भी यूज होगा आप समझ जाना कहीं खुशी की कोई बात हो रही है। शॉर्ट द जंगल, जंगल के सभी पशु जो हैं खुशी से चिल्लाते हैं। Our homes are now safe, हमारा घर अब सुरक्षित है, और सभी नाचने कूदने लगते हैं। The happy animals celebrate with the with a big party, और सभी खुशी और सभी खुश पशु एक बड़ी पार्टी के साथ इसे मनाते हैं। टाइगर थिंक्स, बाघ सोचता है अबाउट द डे, दिन के बारे में बाघ सोचता है, टुगेदर एक साथ, we fix the jungle fire, हमने जंगल की आग को ठीक कर दिया यानी कि बुझा दिया। It takes our hard hard work to have harmony, यह हमारा कठिन परिश्रम हमारे सामंजस्य के लिए होता है, यह कठिन परिश्रम हमारे सामंजस्य के लिए था। हारमोनी का मतलब होता है सामंजस्य, और ये सोचता है कि वाकई में आज हम सब ने इतनी मेहनत की और हमने जो है सब कुछ इतने अच्छे से किया। इस कहानी के माध्यम से आप बहुत कुछ सीख सकते हैं, जैसे कि आप देख सकते हैं कि किस प्रकार एक जब परेशानी आती है तो देखिए गिद्ध तो पहले से ही भाग गए थे, कुछ बहुत से जानवर भाग गए थे, सिर्फ उन्होंने अपना अपना देखा, लेकिन बाकी के कुछ जानवरों ने एक चीज़ सोची कि हमें सबकी मदद करनी चाहिए और हमें यहाँ से भागना नहीं चाहिए। तो इस कहानी के दौरान आप बहुत कुछ सीख सकते हो कि अगर आप अपने दिमाग से काम लो, अपनी युक्तियों से काम लो, तो आप किसी बड़ी से बड़ी परेशानी का सामना कर सकते हो, बशर्ते आप अपना संयम ना खो। तो it was a class for today. Rest of the thing we will discuss tomorrow. Have a good time. Bye bye. Jai Hind.